Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम फाइनली Conclusion पढ़ने वाले हैं किस चीज का, तो जिस चैप्टर को अभी तक हम पूरी तरह से पढ़ चुके हैं, सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो गए हैं। हमारा जो चैप्टर है लॉ एंड पब्लिक फैसिलिटीज, तो इस चैप्टर के सारे टॉपिक हो गए हैं। अब जो लास्ट वीडियो लेक्चर है class 8th civics का, जी हाँ थ्योरी पार्ट पे ये लास्ट वीडियो लेक्चर भी है क्योंकि लास्ट चैप्टर था, उस चैप्टर का भी लास्ट टॉपिक है Conclusion है। ठीक, तो Conclusion क्या होता है पता है आपको? Conclusion एक तरह से हम चैप्टर को समअप करते हैं। अब हमारा जो चैप्टर था Law and Social Justice, तो हमने लॉ का सिग्निफिकेंस देखा कि कितना जरूरी है लॉ का सिग्निफिकेंस। अगर आपको क्या इंश्योर करना है, जस्टिस इंश्योर करना है सोसाइटी में, अगर जस्टिस इंश्योर करना है कि हाँ सारी चीजें अपने हिसाब से चले, पावरफुल वीक को एक्सप्लॉइट ना करें, और इन सारी चीजों को इंश्योर करने के लिए लॉ की जो सिग्निफिकेंस होती है वो हद से ज्यादा होती है। ठीक, उसी चीज को यहाँ पे समअप करेंगे। पूरा चैप्टर जो पढ़ा था आपको एक तरह से फ्लैशबैक में जाके पूरा चैप्टर आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे। क्लियर? देखिए क्या है, लास्ट टॉपिक है आपका लॉज एंड देयर सिग्निफिकेंस। अब आपको पता है कि प्राइवेट कंपनीज और अदर्स जो हैं, जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, कंपनीज है, ठीक है, इंडिविजुअल्स हैं, वो लोग क्या चाहते हैं, उनका मोटिव हमेशा रहता है प्रॉफिट मोटिव, ठीक, और गवर्नमेंट का मोटिव क्या होता है, सर्विस मोटिव। अब देखो तो यहां पे क्या देखना है आपको कि जिसका प्रॉफिट मोटिव होगा तो वो अपना प्रॉफिट कमाने के लिए दूसरों को लॉस पहुंचा सकता है, ये तय है। अपना प्रॉफिट कमाना है ना इस कंपनी को, तो अपना प्रॉफिट कमाने के लिए दूसरों को वीक जो है उनको एक्सप्लॉइट कर सकता है या उनको लॉस पहुंचा सकता है। वही चीज यहां पे हुई। तो प्राइवेट कंपनीज एंड अदर्स, ठीक है, तो ये लोग क्या करेंगे, इनका मोटिव जब प्रॉफिट मोटिव होगा तो they may exploit the workers, जरूरी नहीं है। देखो एक चीज ये भी बता दूं मैं आपको, जनरलाइज कभी मत करो चीजों को। जनरलाइज का मतलब क्या होता है कि एक प्राइवेट कंपनी अगर एक्सप्लॉइट कर रही है तो सारी ही प्राइवेट कंपनी एक्सप्लॉइट करी होगी, ये जनरलाइजेशन होता है। जनरलाइजेशन आपको कभी नहीं करना है, आपको इस चीज को ध्यान में रखना है, इस बात को ध्यान में रखना है क्या कि एक्सप्लॉइटेशन जो है वर्कर का वो कुछ कंपनीज कर रही है, ठीक है, सारी कंपनीज नहीं कर रही, कुछ अच्छा भी कर रही है वर्कर्स के लिए, ऐसा नहीं है। क्लियर है? तो अब क्या होता है कि प्राइवेट कंपनीज एंड अदर जो है तो इनका प्रॉफिट मोटिव होता है, and in desire of profit they may exploit the workers, ठीक है, exploitation of worker may be visible. तो इसके चलते क्या होता है, इसके चलते इस, इस सिचुएशन, इस, इस भयानक सिचुएशन से अगर बचना है तो यहां पे कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, ठीक है। In this situation role of government is very important. अब आप बोलोगे कैसे, ठीक है, अब बताओ जरा कि गवर्नमेंट कैसे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, तो आपको पता है कैसे, यही पूरा सब कुछ हमने चैप्टर में पढ़ा है कि यहां पे गवर्नमेंट क्या करेगी, लॉज बनाएगी। अपने लॉज के थ्रू क्या कर सकती है गवर्नमेंट, एक कह सकते हैं चेंजिंग, एक चेंज ला सकती है, एक मेजर चेंज ला सकती है। यहां से एक चेंजिंग लाइन ड्रॉ की जा सकती है कि हाँ आपका प्रॉफिट मोटिव है, आप कमाओ प्रॉफिट, लेकिन सही तरीके से कमाओ, किसी को एक्सप्लॉइट नहीं करोगे आप। आया ना समझ में? बिना एक्सप्लॉइटेशन के भी तो पैसा कमाया जा सकता है, जरूरी थोड़ी कि आप एक्सप्लॉइट करके पैसा कमाओगे। क्या हमेशा पैसा गलत रास्तों से ही मिलता है? अच्छे रास्तों से भी मिलता है, अच्छा काम करो, अच्छा पैसा कमाओ। क्लियर? तो यहां पे क्या है, in this situation role of government is very important. Government बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, और वो कैसे रोल प्ले कर सकती है, तो बाय मेकिंग लॉज, जो उसके पास पावर है, ठीक है, by making, enforcing, upholding laws.
लॉज बनाना सबसे बड़ी पावर है गवर्नमेंट के पास कि गवर्नमेंट जो चाहे चीजों को अपने हिसाब से क्या कर सकती है, जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए। ऐसा नहीं कि आप रेड शर्ट पहन के जा रहे हो तो गवर्नमेंट बोल देगी भैया एक लॉ बनाओ जो रेड शर्ट पहन के निकलेगा उसको क्या किया जाए, उसको घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाए, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, ये तो इसमें कोई बिना सर पैर की बात हो गई है, तर्क नहीं है। तो गवर्नमेंट अपनी इस पावर का जस्टिस को, Social Justice को इंश्योर करने के लिए, न्याय प्रोवाइड करने के लिए क्या कर सकती है, यूज कर सकती है by making, enforcing and upholding laws. Laws बनाना, उन्हें लागू करना, लागू करने के साथ साथ में उन्हें अपहोल्ड करके भी रखना कि वो सभी के लिए समान रहे और आगे तक चलते रहें। क्लियर है? तो ये बाय मेकिंग अप्रोप्रिएट लॉज। तो अप्रोप्रिएट लॉज में भी वही जो मैंने बताया कि वो न्याय के लिए बनाए लॉज, ये जो पावर है उसका हर कहीं यूज ना करे गवर्नमेंट, एक जस्ट मतलब ऐसी ऐसी जगह पे लॉज को यूज किया जाए जहां वो अपने अपने स्टैंड को जस्टिफाई कर सके कि मैंने अगर लॉ बनाया तो इसलिए बनाए। क्लियर है? Along with government people can exert pressure so that the so that both private companies and the government act in the interest of society. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज हो गई क्या कि गवर्नमेंट लॉ बनाएगी, ठीक है, गवर्नमेंट एक्सप्लॉयटेशन से बचाएगी, वो सब तो ठीक है, और इन सारी चीजों से ऊपर क्या है कि along with government people can exert pressure, ठीक है। जनता जो है, जनता देखो क्या होता है डेमोक्रेसी में, क्या है डेमोक्रेसी में अगर आप देखोगे सबसे ज्यादा पावरफुल नो डाउट गवर्नमेंट होती है, लेकिन गवर्नमेंट को भी पावर कौन देता है, सिटीजन्स। तो अगर सिटीजन्स अवेयर हैं, ठीक है, तो सिटीजन अवेयर सिटीजन्स क्या कर सकते हैं, चेंज ला सकते हैं। तो अलॉन्ग विद गवर्नमेंट, गवर्नमेंट तो करेगा ही अपना काम, along with government people can exert pressure so that both private companies and government, private companies भी क्या रहे, अपने दायरे में रह के काम करे, ईमानदारी से काम करे, और उसी के साथ साथ में क्या है कि जो गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट भी अपने टोस पे रहे, गवर्नमेंट भी अपने टोस पे खड़ी रहे कि हाँ भैया जनता का अगर हम काम नहीं करेंगे तो पांच साल बाद जनता हमारा काम कर देगी, ठीक है। उन चीजों का क्या करना होगा, ध्यान रखना होगा। Act in interest of the society, और सोसाइटी के इंटरेस्ट में काम किया जाए। क्लियर है? अब सोसाइटी में कौन कौन आ जाएगा, तो सोसाइटी में ये तीन ग्रुप बताया देखो मैंने, मतलब किन चीजों का ध्यान रखना है, एनवायरमेंट का, वर्कर्स राइट और राइट टू लाइफ, इन तीन चीजों का। अब वर्कर्स राइट और एनवायरमेंट दोनों कहीं ना कहीं राइट टू लाइफ में कवर हो ही जाते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, एक क्लीन सेफ एनवायरमेंट मिले, आपके जो वर्कर्स जो हैं तो वर्कर्स के राइट्स एक्सप्लॉइट ना हो, ये सारी चीजें रहेगी तो राइट टू लाइफ का जो परव्यू एक जो ब्रॉड राइट है वो अपने आप सम अप हो जाता है। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी सम अप होता है, ठीक है। आई एंजॉयड द जर्नी, पूरा class 8 का Civics हमने कंप्लीट कर लिया है, ये लास्ट वीडियो लेक्चर था। All the best for your exams. ये सारी चीजें कंप्लीट होती है। यहां तक uh, किसी भी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. और चैप्टर होता है कंप्लीट, वेट कहां पे कंप्लीट होता है, थ्योरी पार्ट पे। इस चैप्टर के एनसीईआरटी सॉल्यूशंस बचे हैं, तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस कर लेंगे और चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। बाकी एंजॉय, यहां तक चीजें कंप्लीट हुई है। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.